प्रभाग नौव में सिउसेना के सर संगठक सलमाल नहासमी ने प्रभाग नौव के रहवासियों के हित के लिए कुछ ना कुछ शुबधायें लेकर आते रहते हैं और लोगों को जिस तरह से मदद की जरूरत होती है उनको उस तरह से मदद पहुशानी की कोशिस करते हैं करेले के मादेम से लोगों को इश्रम कार्ड और जेस नागरी कार्ड रोजगार योजनाओ के बारे में भी लोगों को बता रहे हैं और लोगों को समस्याओं का निवालार करने की कोशिस कर रहे हैं आए नजल डालते हैं हमारे संबाद दाता महिंकुमार गुपता और आप देखरें सुप्रीम टीम समाचार जैसे कि आप लोग देख रहे हैं लगातार यहाँ पे सुषेना के साखा में सलमान हसमी जी के द्वारा यहाँ पे लगातार लोगों का हेल्प किया जा रहा है किसी किसी तरीके से कभी रासन बित्रण हो गया कभी बुग बित्रण हो गया कभी स्रमिक काड हो गया कभी जेश्ट नागरिक हो गया लगातार यहाँ पे जिस तरह से सलमान जी यहाँ पे काम कर रहे हैं कापी सराहनी काम कर रहे हैं और क्या क्या काम हो रहा है और क्या क्या करने कोसिस किया जा रहा है मड़म क्या ना हो आपका मेरा नम माधिर यहां पे यहां पर क्या कर रहे हैं और इस्ट्रम काड यह रखा है पेंशन है इसमें उनको किस तरह से बेनिफिट मिलेगा उसमें पहली बात तो उनका मोबाइल नंबर लिंक रहना चाहिए और बैंक का डिटे जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर लगातार लोगों को हल्प किया रहा है और यहां पर जरसे बीजन कपनेंगे क्या नम हो आप मेरा अरजिवननभय पंचा मार यहां पर आप क्या कles रहुए अब बन गा एक अब बन गया और इस्रम काड़ बनाने का अभी तो अभी बनाने के लिए और यह बताईए सल्मान गासमे जी का काम यहां पर किसा लगा आपको इनका कहना है कि जिस तरह से सलमान जी यहां पे लगातार काम कर रहे हैं बेगर किसी पत पे रहते हुए तो अगर यह नगर सिवक बनेंगे किसी पत पे होंगे तो और अच्छा कर पाएंगे आयए और लोगों से हम जानने की कोशिस करते हैं मेडाम आप यहां पे क्या कर रहे हैं और श्री इश्रम का फॉर्म घुर्म अभी तक आपने कितना लोगा फॉर्म भरा दो तिन हो गया हैं यह कभ से चालू यहां पर देख सकते हैं चार काउंटर लगा हुआ है लोग अलग तरिके से कोई इश्रम काल बना तो कोई जेश्ट नागरिक काल बना रहा है कोई आये हम जानते हैं यहां पे हमारे बीच में सलमा नहासमेजी हैं जो की लगातार यहां पे लोगों के बीच में प्रभाग कर्मा कर्मा कर नौ में लगातार अपना वर्चास बनाये हुए हैं और लोगातार लोगों के यह के का पर रहा करके नहीं काम कर पा रहे है। इस तरह से सल्मान भाई यहां पर काम कर रहे हैं और शर यहां पर इसम योजना रखा गया है। योजना का कार्य चालना दूसरा आप़ देख सकते हैं यहां पे सीनियर सी जिजन्स पेंसन सुविदा के लिए रखा गया है। और यहां पे जहां बढ़ बहनों के लिए यहां पे रखा गया है तो ऐसे काप्ट दिना कुछ न पुछ काम चलते रहता है जो लोगों मोगों के सेले है कर दो के दो पड़े बुजूर्ग हमारी बुजूर्ग माताएं भाईयों और बेहनों के लिए हर समय रही में बाइने हर वक्त काम आ पर जण संपर्प करते रहते हैं टोग साल के बारा महीने हमारी ओपिस खुली रहती है यहाँ पे तेवहार भी मनाया जाता है इद भी मनाई जाती है दिपावली भी मनाई जाती है होली भी मनाई जाती है हर तेवहार मनाया जाता है और हमारे senior citizen के लिए खास करके यहाँ पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है क्योंकि senior citizen के साथ में बहुत ही तकली सब्सक्राइब करें दोड़ी के लिए पैंसन चालू के लिए इस सुभीदा लागुए तो ऐसे तमाम कार शलते रहते हैं आप देखें लोकडाउन से लेके अभी तक जिस तरीके से अनाज वाट अप दवाई बाटप सिने टाइयर वाटप माक्स बाटप और लोंग बुक बच्चे बच्चों के लिए खास करके주더 सिच्छा पर ध्यान दिया, आज 3 साल से लगातार continue लोगों के भर घर जाकराएंके लोग के सुसाइटी में जाकर बच्चों को देना तो ये हमारा पर सबसे जादा ध्यान था यहां पे जो बुजूर क्रमंक 9 के लोग रहने वाले हैं वो आपको नगर सिवक के रूप में देखना चाहते हैं क्या कहेंगे सब्सक्राइब आपको नगर सिवक पत्पे ना रहते हुए हम कोई पोश्ट पे ना रहते हुए स्यू सेना के माध्यम से हमारे आमदार परताप जी सरनाइक साब के नेत्वित में ये काम चल ला है और हमारे महाराष्ट के जो मुख मंत्री हैं आज हम सभी के लोग लाडले मुख मंत्री माननी श्री उद्दो जी ठागरे साब जिस तरीके से हिंदू मुस्लिम ना करते हुए हिंदू मुस्लिम सिख किसाई सभी को लेके चलने वाली सक्सियत आज महाराष्ट के मुख मंत्री के नाते जो है कारे कर रहे हैं तो मैं समस्ता हो कि ऐसा मुक्मंत्री हमारे साअरे हिंदूस्तान के परदेश में रहना चाईये और हैं देश का विकास तब होगा जैसे महाराष्ट में विकास हो रहा है जिस तरीके से कार्य चलने देश ना विकास तब हगा सर्वधर्म को लेके चलने वाली सक्सियत या तो आप भी नगर सिवक यहां पर लोग बनने के लिए तो आप भी उनकी तरह करेंगे क्या कि आपका यह जो कार है यह लगातार जारी देगा सबसे पहले तो आपके मिडिया के मादम से मैं बताना चाहूँगा कि हम कोई पोश्ट पे ना रहते हुए आप सो देख सकते हैं कि 16-17 सालों से हम मेहनत किये जा रहे हैं लोगों की मदद किये जा रहे हैं लोगों के लिए कारे करते चले जा रहे हैं तो नगर सिवक बनने के बाद हमको नहीं लगता है कि फिर आगे कोई तकलीप आएगी हम घर घर पहुचने वाले लोग हैं हम घर घर पहुच के लोगों की मदद करते हैं लोगों की सेवा करते हैं लोगों को यहां पर इकत्रित करके कारे करते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि मैं आपको बताओं कि नगर सेवक बनने के बाद मैं क्या नहीं कर पाऊंगा तो मुझे तो लगता है कि मैं बस कार कर रहा हूं नगर सेवक माइने हमारे लिए नहीं रखता है हमें लोगों की सेवा करना है बस सेवा करते चले आ रहे हैं और सेवा करते रहेंगे जैसा कि आप लोग ने यहाँ पे देखा अभी हमारे साथ सल्मान हासमी जीज थे और यहाँ पे इनके वार्ड में मैं जाननी की कोशिस क्या लोग बोले कि यहाँ पे हम उनको नगर सिवक देखना चाहते हैं जोड़े हमारे सुप्रीम समचार के साथ फिर मिलेंगे अगले कुछ खास कबर के साथ तब तक लिए जय हिन जय महाराष्ट